कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सारी बातें आपको बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा ये भी बताएंगे। बारह राशियों के बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, किसको राजनीति में जाना है, कौन खेती के क्षेत्र से धन अर्जित करेगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ होगा, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 12 October 2023, दिन है गुरुवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के उन्नीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के पचपन मिनट पर, चंद्रोदय होगा अगले दिन चार बज के बावन मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को चार बज के अड़तालीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा सिंह राशि में, कृष्ण पक्ष है, त्रयोदशी तिथि है और पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है, शुक्ल योग है, शुभ मुहूर्त है आज ग्यारह बज के चौवालीस मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक। राहु काल है एक बज के चौंतीस मिनट से लेकर के अपराह्न तीन बज के एक मिनट तक। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज जो निशापति चंद्रमा है वह सिंह राशि में है। चंद्रमा मन का कारक होता है। कहते हैं कि अगर व्यक्ति उत्साहित है, पॉजिटिव सोचता है, सकारात्मक ऊर्जा से लबालब है, तो कोई भी कार्य बड़े अच्छे से कर सकता है। तो आज का दिन आपके लिए कार्यों को क्रियान्वित करने का दिन है। अपने टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए, आज आपको बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है। राहु काल में कोई भी नया कार्य न करिए। दिशाशूल में यात्रा करने से परहेज करिए। लगता है यात्रा अपरिहार्य है तो एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल करके तब यात्रा करिए। और शुभ मुहूर्त में अगर कोई भी कार्य करते हैं तो बड़ा अच्छा रहेगा। तो मैंने शुभ मुहूर्त अभी बताया, शुभ मुहूर्त में अगर कार्य करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की।
आज का जो महामंत्र है ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, यह जो महामंत्र है यह जो देवताओं के गुरु हैं देवगुरु बृहस्पति, उनका महामंत्र है। इस महामंत्र के जप करने से व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता तीव्र होती है, व्यक्ति को अपार सफलता मिलती है, निर्णय लेने की क्षमता बढ़ती है। देवगुरु बृहस्पति कुंडली में आपके अच्छे होते हैं। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह के नाते आपको परेशानी आ रही है तो इस मंत्र का अगर जप करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा और आपको अपार सफलता मिलेगी। मंत्र का जप कैसे करेंगे? आप क्या करें कि बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग का वस्त्र धारण करें और पीला पुष्प अर्पित करें और हल्दी की माला बनवाइए और हल्दी की माला से इस मंत्र का कम से कम एक माला जप जरूर करें, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अब हम बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, किसको व्यापार से लाभ होगा, किसको राजनीति में जाना है, किसकी आज अचानक बड़ा धन लाभ हो सकता है, किसके परिवार में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, ये सारी बातें बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से बड़ी सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज आपके अचानक धन लाभ का योग बन रहा है, परिस्थितियां अनुकूल है, रोग और शत्रु परास्त होंगे, देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, समय अनुकूलता लिए हुए है, तो समय का जितना सदुपयोग करेंगे उतना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। जब समय कीमती हो तो कीमती समय का सदुपयोग करना चाहिए और धन लाभ होने का योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, पत्नी के स्वास्थ्य में सुधार होगा, बहुत सारे कार्य आपके रुके हुए संपन्न होंगे, जो आपने ऋण ले रखा है वो ऋण से मुक्ति मिलेगी, योजनाएं सफल होंगी, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, भाई बहनों के लिए बड़ा अच्छा है, परिवार में कुछ नए शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, लाल चंदन भगवान सूर्यदेव को अर्पित करिए और खुद भी केसर का तिलक लगाइए। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपका काफी जबरदस्त है। आपकी जो भी समस्याएं हैं उसका समूल समाधान होगा, परिस्थिति अनुकूल है और समस्याओं से आज आपको काफी निजात मिलेगा। लाभ का योग बन रहा है, संततियों का सुख प्राप्त होगा, उनकी टेरिटरी में दखल अंदाजी न करिए, संतान की जो भी चिंता है समाप्त होगी। धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, धर्मार्थ कार्यों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे, मंदिर का निर्माण करा सकते हैं। यदि आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो लाभप्रद रहेगा। व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी, नौकरी से लाभ मिलेगा, यात्रा मंगलकारी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, देश विदेश की यात्रा होगी, चतुर्दिक प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, आपने समय का सदुपयोग करिए। उपाय क्या करना है, सफेद वस्तु का दान करें और माता या पत्नी का सम्मान करें। शुभ अंक है दो और शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक है, आज आपको ध्यान रखना है कि आप छोटी छोटी बात को लेकर बड़े विवाद करते हैं। विवादों से आपका समय बर्बाद होता है। तो वाद विवाद से बचना ही आपके लिए लाभप्रद रहेगा। यात्रा से लाभ होगा, मित्रों से लाभ होगा, राजनीतिज्ञों के लिए श्रेयस्कर समय चल रहा है। पदोन्नति का योग बन रहा है। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं, कारपोरेट में हैं, तो आज आपका प्रमोशन हो सकता है। कोई डील करेंगे उसमें लाभ मिलेगा, नए व्यापार से लाभ मिलेगा। शुभ घटनाओं के घटित होने का प्रबल योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। यदि आप कोई पूंजी निवेश करना चाहते हैं, सोच समझ करके करना आपके लिए हित कर रहेगा। शुभ समाचार मिलेगा, पत्नी का, का सुख मिलेगा, माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। यदि न्यायालय में कोई भी वाद विवाद चल रहा होगा उसमें आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी। जितने विरोधी हैं, गुप्त शत्रु हैं, वो परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, हरा वस्त्र दान करें किसी जरूरतमंद व्यक्ति को। और शुभ अंक है छः, शुभ रंग है पीच कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि वाले जातक हैं, आपको ध्यान रखना है कि आपका मन आज बेवजह चिंतित हो सकता है। धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ेगी, राजनीतिक लाभ मिलेगा, दूर देश की यात्रा होगी, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, योजनाएं सफलीभूत होंगी। रोग और शत्रु आपको थोड़ा चिंतित कर सकते हैं, गुप्त शत्रु की संख्या में वृद्धि हो सकती है। संपत्ति के मामलों में लाभ मिलेगा, सरकारी नौकरी मिल सकती है और रोग और शत्रु परास्त होंगे। परिणाम आपके पक्ष में आएंगे, परेशानियां दूर होंगी, कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, आयात निर्यात से लाभ मिलेगा। समुद्र के किनारे अगर कोई भी नया व्यापार करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अगर विदेश में होटल इत्यादि खोलने के आपने प्लान किया तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, शेयर में पूंजी निवेश करने से बचें। उपाय क्या करना है, मोती एवं चांदी दान करें, अपनी पत्नी या माता जी को गिफ्ट करिए। और शुभ अंक है तीन, शुभ रंग आसमानी, लक मीटर सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज अपने आलस्य का परित्याग करना आपके लिए अच्छा रहेगा। मनोबल आज आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा। परिस्थिति अनुकूल है, कार्यों में मन लगाना श्रेष्ठ कर रहेगा। पराक्रम से धन लाभ होगा, माता पिता का सम्मान मिलेगा और माता पिता से आज आपको कई महत्वपूर्ण कार्य मिलेगा जिससे समाज में सम्मान मिलेगा। माता पिता का सम्मान करना सीखिए, परीक्षा में सफलता मिलेगी। आवेश में आके कोई कार्य न करिए, गुस्सा पर नियंत्रण रखिए। परिस्थिति आपके एकदम अनुकूल है। सावधानी क्या बरतनी है, पिता से कोई भी वाद विवाद ना करे। उपाय क्या करना है, लाल चंदन भगवान भास्कर को अर्पित करिए और, और कई महत्वपूर्ण कार्य जो है ना अच्छा होगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है केसरिया और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण।
बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको सलाह और मशविरा से धन लाभ मिलने का योग बन रहा है। बौद्धिक कार्यों से लाभ मिलेगा, स्किल से धन लाभ अर्जित करें। यदि आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। नौकरी से लाभ होगा, यात्रा बहुत मंगलकारी होगा। कोई भी नए कार्य में जोखिम न उठावें। रोग और शत्रु परास्त होंगे, लाभदायक समाचार मिलेगा, परिस्थिति अनुकूल है। यदि आप कोई नए व्यापार करने की योजना बना रहे हैं तो कर सकते हैं, आपके लिए सफलता मिलेगी उसमें। सरकारी नौकरी के लिए सर्वोत्तम समय चल रहा है। यदि आपकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा तो पूर्ण होगा। नौकरी के लिए यह कालखंड आपके लिए अच्छा है। परेशानियां दूर होंगी। घर में नया मेहमान आ सकता है। अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। पत्नी की हेल्थ वेल्थ को लेकर के चिंता आपकी समाप्त होगी। सावधानी क्या बरतनी है? अपनी गोपनीयता बरतें। उपाय क्या करना है? गौशाला में जाके गाय को अपने वजन के बराबर हरा चारा दान करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, व्यापार में वृद्धि होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे। नए तरह की किताब लिख सकते हैं, फिल्में बना सकते हैं, कहानी लिख सकते हैं। समय सर्वोत्तम चल रहा है, लाभ प्राप्ति का योग बन रहा है। यदि आप यात्रा करने का प्लान कर रहे हैं तो यात्रा लाभदायक होगा। रोजी रोजगार के नए अवसर मिलेंगे। आर्थिक क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। कृषि योग्य भूमि खरीदेंगे, आपकी परेशानियां दूर होंगी। कोर्ट कचहरी में अगर कोई भी मामले चल रहे होंगे तो विवाद समाप्त होगा, आपको लाभ प्राप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है? रोग और शत्रु से सावधानी बरतें। उपाय क्या करना है? अपनी बहन को श्वेत वस्त्र उपहार स्वरूप दें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा। आप जितना पराक्रम करेंगे, परिश्रम करेंगे, उससे ज़्यादा लाभ मिलेगा। मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। व्यापार से लाभप्रद रहेगा, व्यापार की स्थिति लाभप्रद रहेगी। नए तरह के कार्य करेंगे, लाभकारी सौदे प्राप्त होंगे। विद्यार्थियों के लिए समय उत्तम चल रहा है, धन अर्जित करने का समय चल रहा है। यदि आपको डील करते हैं उसमें बड़ा लाभ मिलेगा। अस्थायी संपत्ति के मामलों में लाभ मिलेगा, विवादों का समापन होगा और परिस्थिति अनुकूल है। घर में शुभ और मांगलिक कार्य होगा, नए तरह के कार्य कर सकते हैं। अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा, बच्चों की परेशानियां दूर होंगी। संकट जो आ रहा है, जो आ, आ रहे संकट सब टल जाएंगे और अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, किसी की बहकावे में ना आवे। सावधानी क्या बरतनी है? अति विश्वास करना किसी पर भी नुकसानदेह हो सकता है। उपाय क्या करना है? हनुमान कवच का पाठ करना आपके लिए हितप्रद रहेगा। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण।
अब आइए हम बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। यदि आप व्यापार में पूंजी निवेश करते हैं या जोखिम उठाना चाहते हैं तो जोखिम आपके लिए लाभप्रद रहेगा। रिस्क लेंगे, लाभ होगा। नौकरी इत्यादि में पदोन्नत मिल सकता है। विरोधी और रोग और शत्रु परास्त होंगे। कार्यों में मित्रों की सहायता मिलेगी, उससे आप प्रगति करेंगे। शुभ कार्य से लाभ होगा और संतान लाभ का भी योग बन रहा है। संतति अनुकूल होंगी, संतान की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा, पत्नी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, विरोधी ध्वस्त होंगे, कृषि भूमि खरीदेंगे, लेखन कार्य से धन मिलेगा, फिल्में बना सकते हैं और अपनी अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने। सावधानी क्या बरतनी है? नए कार्य करने से बचें। उपाय क्या करना है? गुरु माता को नवीन वस्त्र गुरुवार के दिन उपहार सहित दान करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। परिस्थिति अनुकूल है। यदि आप टेक्निकल कॉलेज यूनिवर्सिटी खोलना चाहते हैं तो उसके लिए आज का दिन बढ़िया है। मान सम्मान में बढ़ोतरी होने का योग बन रहा है। यात्रा से धन लाभ होगा। व्यापार में पूंजी निवेश करना लाभप्रद रहेगा। सरकारी नौकरी मिल सकती है। आज सरकारी नौकरी के लिए साक्षात्कार में बुलावा आ सकता है। शुभ समय चल रहा है। वाणी पर नियंत्रण आवश्यक है। जो बात आपको खराब लगती है उस तरह का व्यवहार दूसरों के साथ ना करिए। परिवार में किलकारी गूंजेगी, घर में नए मेहमान आएगा और शुभ समाचार मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है? तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है। और उपाय क्या करना है? ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, मनोबल आपका ऊंचा होगा, विरोधियों से थोड़ा कष्ट मिल सकता है, परेशानियां दूर होंगी, शुभ घटनाएं घटने का योग बन रहा है, प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, नए तरह के कार्य करेंगे, माली हालत अच्छी होगी, पत्नी और माता के बीच में थोड़ा अनबन हो सकता है, परिस्थितियों को लेकर के आप परेशान हो सकते हैं, अचानक कोई विरोधी सक्रिय हो सकता है, सरकार से नुकसान हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है? अपनी गोपनीयता बरतनी है। उपाय क्या करना है? काली वस्तु का दान करें, पक्षियों को दाना खिलावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर सात। हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। जो भी आपकी परेशानियां दूर होगी, रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, जो आपकी योजनाएं हैं लाभप्रद होंगी।
बहुत दिनों से चिर प्रतीक्षित जो कार्य संपन्न होगा, देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है, राजनीतिक लाभ मिलेगा। यदि आप फिल्म बनाते हैं तो फिल्म में बड़ी सफलता मिलेगी। यदि आप कोई भी पूंजी निवेश करते हैं तो वो निवेश लाभप्रद रहेगा और माली हालत अच्छी होगी, भाग दौड़ बनी रहेगी, विघ्न बाधाओं के साथ कार्यों में अपार सफलता मिलेगी, पत्नी का सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा। अगर घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा, कृषि योग्य भूमि खरीद सकते हैं और रोग और शत्रु की संख्या में बढ़ोतरी होगी। सावधानी का व्रत नहीं है। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो सोच समझ के करें, सलाह मशवरा लेकर के ही करें। उपाय क्या करना है, पीली वस्तु का दान करें, भगवान विष्णु जी की आराधना करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज उन दर्शकों के बारे में जिन दर्शकों का जन्मदिन है। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपको प्रगत करिए, आगे बढ़िए, चतुर्दिक विकास हो और जो आपकी मनोरथ है भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है तीन, तो खास तौर से तीन, बारह, इक्कीस और तीस तिथि के जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है तीन। तीन नंबर बड़ा महत्वपूर्ण अंक होता है। ऐसे लोग जीवन में बड़ा आगे बढ़ते हैं, वो किसी से कन्विंस नहीं होते। इनका नेतृत्व करने वाला ग्रह जुपिटर होता है। ये गुरु की भूमिका में होते हैं, ये किसी से कन्विंस नहीं होते, जो चाहते हैं वही करते हैं। प्रतिकूल परिस्थितियों को भी अनुकूल बना लेते हैं। देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है, माली हालत अच्छी होगी, घर बनवाएंगे, गाड़ी खरीदेंगे, परेशानियां दूर होंगी, राजनीतिक लाभ मिलेगा, कई महत्वपूर्ण पदों पर विराजमान होंगे। देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड उपलब्धियों के लिए है। घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, घर में नया मेहमान आ सकता है, परेशानियां आपकी दूर होंगी और बहुत सारे चतुर्दिक विकास से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक चुनौतियां आ सकती हैं और कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकते हैं, लेकिन चुनौतियों से और लाभ प्राप्त होगा, माली हालत अच्छी होगी, विदेश जा सकते हैं और घर में नया मेहमान आ सकता है। सावधानी क्या बरतनी, खान पान पर नियंत्रण रखें, अपनी गोपनीयता बरतें, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत भगवान विष्णु जी की आराधना करिए, श्री सूक्त का पाठ करिए, ताकि आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। तो गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि जो गुरुवार का दिन होता है बड़ा महत्वपूर्ण होता है। गुरुवार का दिन खास तौर से अध्यात्म के लिए बड़ा अच्छा मानते हैं और गुरुवार का दिन अध्यात्म के लिए इनको विशेष दर्जा हासिल है। भगवान विष्णु जो देवताओं के गुरु माने जाते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा होता है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु के लिए समर्पित है और देवगुरु बृहस्पति के लिए समर्पित है। इस दिन इनकी पूजा करने से आध्यात्मिक उन्नति के साथ साथ धन लाभ की प्राप्ति के लिए अच्छा दिन मानते हैं। कुंडली में गुरु की स्थिति कमजोर होने पर आपकी करियर में तमाम तरह के उतार चढ़ाव आते हैं, तरक्की रुक जाती है, परेशानी आती हैं और आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। तो बृहस्पतिवार को कुछ खास उपाय है, आइए मैं आपको बताता हूँ, उससे आपके दशा ठीक होते। तो गुरु की दशा में सुधार होने लगता है और आप फिर से तरक्की की राह पर चलने लगते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है ये खास उपाय। गुरुवार को जल्दी उठकर सूर्य देवता को जल चढ़ाइए, उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु जी का पूजन करिए, उस उनके सामने घी का दीपक जलाकर रखिए और अच्छा रहेगा आपके लिए। और आप कलावे की बाती से दीपक जलावें और उसमें थोड़ा सा केसर का वो केसर डाल दें। भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न होकर आपको सुखी और संपन्न बनाएंगे और आप पर भगवान विष्णु जी की कृपा बरसेगी। गुरुवार के दिन विष्णु चालीसा या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से भगवान विष्णु जी अति प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन में तरक्की का मार्ग प्रशस्त होता है। कुश के आसन पर बैठकर विष्णु चालीसा या फिर विष्णु सहस्त्र का पाठ करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। पूजा पाठ होने से भगवान को किसी पीले मिष्ठान का भी भोग लगाइए, आपके लिए अच्छा रहेगा। शास्त्रों में बताया गया कि गुरुवार को फलों का दान करने से आपकी कुंडली में शुभ फल बनता है और गुरु की स्थिति मजबूत होती है। खास तौर पर गुरुवार को पीले फलों का दान करने से बृहस्पति देवता की अतिरिक्त कृपा बनी रहती है। जरूरतमंद लोगों को फलों का दान अवश्य करें। अस्पताल में जाकर मरीजों के बीच में भी आप फल बांट सकते हैं। ऐसा करने से आपको बहुत पुण्य का काम मिलेगा और देवगुरु बृहस्पति आपका मजबूत होगा। Bhagya Guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी वक्त इसी समय मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।